नवगचिया दो बच्चे की मा ने दिल दे बैठी आसी के घर घोसने पहुँची तो परिवार के लोगों ने घर से भगाया नवगचिया पुलिस दिला के डोलबजा थाना चेतन तरगत गरिया गाउं में रविवार को करीब चार घंटे तक लैला मजनू की एक हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला जहां गरिया के रमाननसा के बेटे सुरज कुमार को दिल दे बैठी अपने परूस की ही एक दो बच्चे की मा कालपनिंग नाम लक्षमी को जब उसके पती राकेश कुमार ने पत्री को वीडियो कॉल पर सुरज से गंटो बात करते देख लिया तो उसे नागवार गुजरा और उन्होंने अस्थानिया लोगों की मदद से अपने पत्री को प्रेमी के घर सुख्चा से जाने को भी कह दिया और अपने घर रखने से इनकार कर दिया राकेश का कहना था कि यदि तूम यानि दूसरे लड़के सुरज के साथ ही खुस रहना चाती हो तो उसके पास चले जाओ इससे हमें कोई आपत्ती नहीं होगा मैला भी अपने प्रेमी सुरज के घर पहुंच उसके घर घुसने लगी लेकिन सुरज के परि निवाने की कसमें भी मेरे साथ खाई है आज जब हमारे पती ने सुरज के साथ वीडियो कॉल पर बाते करते देख लिया तो वो हमें घर से बहार निकाल कर उसके साती रहने को घर से बहार निकाल दिया तो सुरज अब हर बात से इंकार कर हमें रखने से तैयार नहीं हो रह है ज्यातों कि लक्षमी को पहले से एक तीन वर्षिया पुत्र वा डेड़ साल के बेते हैं सुरज रवानन साका और विवाहित लड़का है वहीं इस मामले को सुलजाने सुनी यादब पृत्वी राज यादब चंसेखर मंडल विनी तानंद के साथ अंगन्यवान लोग भी म मामले की छान विन में जुटी थी